पंचम दिवस माँ स्कंद माता के बारे में। जैसा कि आपको बता ही रहे थे, चर्चा चल रही थी कि ये हमारी अंतर जगत की यात्रा है। पहला दिन शैलपुत्री, दूसरा दिन माँ ब्रह्मचारिणी, तीसरा दिन चंद्रघंटा, चौथा दिन माँ कुष्मांडा और आज माँ स्कंद माता। दिखाया गया है कि इनके एक हाथ में स्कंद, जो इनके पुत्र का नाम है कार्तिकेन, वो इन्होंने उठाया हुआ है। भुजाएँ अष्ट हैं। ये मातृत्व की ओर बढ़ रहे हैं। लौकिक दुनिया में जब भी कोई भक्ति करता है तो वो मातृत्व का मतलब अपने बच्चे की बात करता है। जब हम आध्यात्मिकता में आते हैं तो हम में इतना विकास हो जाता है कि हम पूरे संसार को अपना माने। लेकिन उस मार्ग तक पहुँचने से पहले पहले अंदर जो उपज रहा है, कल जो देवी कुष्मांडा के द्वारा नए ब्रह्मांड की, नई दुनिया की मैंने रचना करी, तो मेरे गुण और शक्तियाँ पुत्रों के रूप में उपजे, पैदा हुए, उनकी मुझे रक्षा करनी है। बताते हैं, ताड़कासुर ने तपस्या की और अजय का वरदान मांगा और कहा केवल शिव पुत्र ही उन्हें मार सके। उन्हें पता था शिव वैरागी है, तपस्वी है, यादगार में शंकर को दिखाते हैं। लेकिन हम जब भी इस मार्ग में आगे चलते हैं तो पता लगा कि ये जितनी भी बुराइयाँ हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इन्होंने लगभग अमृतत्व का वरदान लिया हुआ है और कहा कि केवल शिव पुत्र ही इन्हें मार सके। इसका अर्थ, जब तक हम शिव के पुत्र नहीं बनेंगे तब तक इन्हें हम मार नहीं सकते, चाहे कितने युग बीत जाए। तो शिव के ब्रह्मा द्वारा हम पुत्र ब्रह्मा कुमार कुमारियां काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा को मार सकते हैं। और वो भी पैदा होते नहीं मार सकते। दिखाया कि ताड़कासुर से एक दो बार हार कर कार्तिकेयन वापस आया तो दिखाया उसके माता पिता ने कहा हम आपको पहले अस्त्र शस्त्र की शिक्षा देंगे।
माँ पार्वती ने जो दुर्गा का स्वरूप बताते हैं, उसे शिक्षा दी अस्त्र शस्त्र की। शिव ने भी शिक्षा दी, वो शंकर रूप में दिखाते हैं। तो इसका मतलब जैसे ही बाबा के घर हमने जन्म लिया, उसी क्षण से काम क्रोध खत्म नहीं होते। हम प्रतिदिन मुरली द्वारा शिक्षा लेते हैं कि इनका वध कैसे किया जाए। तो माँ सकंदमाता की पूजा होती है। कहानी रोमांचक बनाते हुए बताया कि पार्वती को मातृत्व सुख की इच्छा थी तो उन्होंने तथास्तु का वरदान दिया। देवताएँ बहुत समय से आतुर थे कि शिव के द्वारा पुत्र उत्पन्न हो और जो ताड़कासुर ने उन्हें स्वर्ग से निष्कासित कर दिया था, उस पर उनका आधिपत्य पुनः हो। लेकिन अभी विवाह हुआ है, पर जब उन्हें पता लगा कि भगवान शिव ने पार्वती को मातृत्व सुख के लिए तथास्तु बोला है, उन्होंने उससे वर मांगा, तो देवताओं के किसी देवता ने इंद्र को बोला कि याद रखें, भगवान शिव जो सृष्टि के मालिक हैं और दुर्गा जो स्वयं प्रकृति है, इनके मिलन से जो पुत्र उत्पन्न होगा वो कितना शक्तिशाली होगा, कितना तेज होगा। तो इस तरीके से उसे कहा कि इंद्र को ये लगा कि ताड़कासुर को मारकर फिर वो कहीं स्वर्ग पर वो ही राज ना कर ले। तो इंद्र को अपनी चिंता थी और वो कुटिलता से सारे पहुँचे शिव के पास, कहा कि जो पुत्र हो उसमें पार्वती के गर्भ या पार्वती का रोल ना हो, जिस तरह दुनिया में संतानें उत्पन्न होती है वैसा ना हो। उन्होंने तथास्तु कहा। तो पार्वती को जब पता लगा तो पार्वती ने कहते हैं देवताओं को श्राप दिया कि जिस तरह मुझे ऐसा कहा गया है, आज के बाद सभी देवताओं की संतानें भी इसी रीति से प्राप्त हों। तो ज्ञान मार्ग में हम समझते हैं, चूंकि ये क्लास ब्रह्मा कुमार कुमारी बहनों के लिए ही है, सतयुग त्रेता में देवताओं की संतानें योग बल से पैदा होगी, भोग बल से नहीं होंगी। तो वो श्राप नहीं, भगवान का वरदान था। उसमें बताया कि भगवान शिव और पार्वती जब योग, योगस्थ हुए तो दोनों की ऊर्जाएँ एकत्रित होकर एक ऊष्मा पिंड बना।
उसको गंगा को सौंपा गया कि इसे संभालो जब तक ये पुत्र रूप में परिवर्तित ना हो। तो गंगा ने आके महादेव को कहा कि मैं इसका तेज संभाल नहीं पा रही, इसका तेज केवल पार्वती ही संभाल पाएगी। तो महादेव ने उसे कहा कि आप जाके धरती को अर्पित कर दो, केवल धरती ही इसको संभाल सकती है। तो उसने जाके धरती पे छोड़ा तो वो पिंड लुढ़कता हुआ पहाड़ों से नीचे गिरा सरकंडों में और छह हिस्सों में विभाजित हो गया। स्कंद, उसकी पालना धरती माँ ने करी, जिसने बड़े होकर वध किया ताड़कासुर का। तो ये दिखाया भगवान शिव जो हमें ज्ञान देते हैं, योग बल देते हैं, वो ज्ञान गंगा, ज्ञान के द्वारा ही हम योग लगा सकते हैं। और धरती मतलब निरहंकारिता, धरती पर टिके रहें, धरती से जुड़े रहें, तभी हमें वो उसका प्रादुर्भाव होगा। तो दिखाया ताड़कासुर ने शोणित महल बना लिया था। वो एक भ्रम था, माया जाल था, उसके अंदर कोई प्रवेश नहीं कर सकता था। तो राजा इंद्र, कुबेर, वायु देवता इत्यादि सभी गए थे उसको भेदने। तो जब उससे जाते टकराते थे तो गिर जाते थे। तो इस बार टकराने गए तो वो बंदी बना के रख लिए उसने। तो कार्तिकन भी दो बार टकराने का प्रयास किया, लेकिन दिखाया स्कंद माता ने कहा, उसकी माँ पार्वती ने कहा कि जब भी कोई संकट आए मेरे को एक बार ध्यान करना। तो जैसी परिस्थिति आती वो आंख बंद करता और स्मरण करता, माँ इस परिस्थिति में मुझे क्या करना चाहिए। तो ये याद दिलाया, जब भी हम पे कुछ कठिनाइयां आए तो पहले we go inside, तब हम भग बाबा से जो हमारी सच्ची माँ है उससे पूछें और फिर उसका उत्तर दें। तो उस समय दिखाया कि माँ ने बताया कि जो दिखता है वास्तव में वैसा नहीं होता। हो सकता है वो सामने दिख रहा हो और वैसा ना हो, जो दृष्टि में दिख रहा है वो सत्य ना हो। तो ये भी याद दिलाया कि ये संसार, इसकी ईर्ष्या, तृष्णाएं जो दिखती हैं वो सत्य नहीं है। इस तरीके से वो उसकी पहली दीवार भेदने में कामयाब हुआ। जब वो अंदर पहुंचा तो ताड़कासुर ने उसे उकसाया कि युद्ध कर, तो उसे क्रोध दिलाया। तो उसने आंख बंद करी और पूछा, तो माँ ने उसे बताया कि ये आपको उकसा रहा है, आपने अपने क्रोध पर विजय पानी है। बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है, लेकिन हमने राक्षस बना दिए। तो क्रोध पर हमें कोई भी उकसाए तो उसके उकसावे में नहीं आना। कई बार लोग प्यार से कहते हैं, भाई साहब उसने मुझे बीस गालियां दी, आखिर मुझ में भी गुस्सा आ गया, एक मैंने भी सुना दी।
तो इस तरह वो क्रोध पर विजय हुई। फिर चौसर लगाई, जैसे सांप सीढ़ी का खेल है तो पासे वो भी फेंकता, वो भी फेंकता, यानी माया भी पासे फेंकती है और हम भी बाबा के हिसाब से पासे फेंकते हैं। तो अगर हमारी चढ़ती कला है तो हम उन्नति की ओर बढ़ते जाते हैं, एक से शुरू होते हैं सौ तक पहुँच सकते हैं। कई बार पचास पे पहुँच पे सांप डस लेता है, फिर दो पे आ जाते हैं, यानी काम ने डस लिया, क्रोध ने डस लिया, लोभ ने डस लिया, तो इस तरीके से वो जाता है। तो जब भी पासे फेंकता है, याद करता है अपनी माँ को और पासे फेंकता है। तो एक पासा फेंकता है, उसमें नंबर अच्छे आते हैं और वो साठ या सत्तर पे पहुँचता है। तो उसके सामने एक अजगर आता है। अलग अलग परिस्थितियाँ आती हैं। ये भी बताया कि जैसे जैसे हम ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ते हैं तो सेम परिस्थिति रिपीट नहीं होती। अगर एक ही परिस्थिति बार बार रिपीट हो रही है, इसका मतलब अभी हम आगे नहीं बढ़ रहे। सेवंथ में बार बार फेल होंगे तो हर बार सेवंथ का ही तो पेपर देंगे। अगर पेपर बदल के आया है तो इसका मतलब हम आगे बढ़ रहे हैं। तो अजगर आया, उसने मुँह खोला, उसको निकल दिया। अजगर अंदर उसको ले गया आपने। तो कार्तिकन दिखाया, वो अंदर भटक रहा है। उसको अंदर उसे एक दुनिया दिखाई दी, उसे एक योद्धा दिखाई दिया जो युद्ध करता हुआ। उसने कहा, ये इतना विशाल योद्धा, इतना कुशल योद्धा कौन हो सकता है? तो उसके अंदर से कार्तिकन से एक निकल के आया, क्या है कि कार्तिकन तुमसे अच्छा संसार में कोई नहीं हो सकता, देव वो के भी आप सेनापति हो। तो ये उसका मद था, अहंकार था। तो उसने आँख बंद करी, माँ को याद करा, तो उसे बताया ये तेरा अहंकार है, तुझे अपने अहंकार को जीतना है, ना कि अहंकार के वश किसी और को जीतने का प्रयास करना है। नम्रता आनी चाहिए तेरे व्यवहार में। तो दिखाया वो उससे युद्ध करता रहा पहले, लेकिन पराजित नहीं कर सका। जैसे ही उसने उसे मुस्कुरा के देखा तो उसका अहंकार तिल मिलाकर छोटा होकर उसी में प्रवेश कर गया, मतलब उसने अहंकार को जीत लिया। इस तरह से लड़ाइयां करते करते अहंकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार को जीतते जीतते वो शोणित महल धराशायी हो गया। तो हम भी आकर्षणों के महल को धराशायी कर सकते हैं। स्कंद माता, जब इसे पता लगा कि इंद्र ने, इंद्र का ये षड्यंत्र था, तो इंद्र के ऊपर कुपित हुई, तो इंद्र घबराकर उसकी आरती करी स्कंद माता ने। या इंद्र देवताओं का राजा बताया ना, मैं आत्मा यहाँ विराजित हूं, मेरे में देवत्व पैदा हो रहा है, तो ये इंद्रियाँ, अगर मैं इंद्रियों का राजा हूँ तो मेरा स्वर्ग पे आधिपत्य है, अगर मैं इंद्रियों के गुलाम हूँ तो मैं स्वर्ग से निष्कासित हूँ।
तो इंद्रियाँ हर बार मुझे अपना बना लेने का प्रयास करती हैं। तो माँ इंद्र पे कुपित होना मतलब मुझे इंद्रियों पे कुपित होना मतलब क्रोध नहीं करना, इंद्रियों को वश में करना है, कंट्रोलिंग पावर यूज करनी है। यानी अगर इंद्रियों से भूलवश कुछ गलती होती है तो इंद्रियों को ही सजा देनी है, आँखों को, कानों को, स्पर्श को, पाँचों कर्म इंद्रियों को और तीनों ज्ञान इंद्रियों को, मन बुद्धि संस्कार को वश में करना है। तो लोग स्कंद माता की पूजा करते हैं कि हमें सब प्राप्त कराए। तो जब बाबा के मार्ग पे चलते हैं तो पांचवें दिन के इस नवरात्रे, पांचवें दिन की पांचवी सीढ़ी में हम में पुत्र पुत्री उत्पन्न होने हो जाते हैं। जानकी दादी से भी पूछा था कभी कि आप मैरिड हैं? उसने कहा हाँ, मेरे दो बच्चे हैं, एक सुख और शांति। तो कितनी गहरी बात बोली। तो मेरे भी दो बच्चे हैं, सुख और शांति। कार्तिकेयन कहूँ, गणेश कहूँ, इनकी रक्षा करना मेरा फर्ज है। सुख कभी भी हार सकता है आकर्षणों से, भौतिक सुखों से, तो पल पल इसकी मार्गदर्शना करना ही स्कंद माता का रूप है। इसमें निडरता चाहिए और बार बार ये स्मरण रहे कि मैं परमात्मा की संतान हूँ, परमात्मा की अर्धांगिनी हूँ। जब देवत्व मुझमें उत्पन्न हो रहा है तो मैं देवी रूप में अपने को कहूँ। इस लड़ाई में ताड़कासुर मेरे ही अंदर है, इसे मैं नहीं मार सकती, ना बाबा आके मारेगा। बाबा और मेरे मिलन से जो गुण उपजेंगे, जो वो शक्ति का रूप धारण करेंगे, वो इनका वध कर सकते हैं। मतलब लंबे समय का, बहुत काल का अभ्यास इनको पराजित कर सकता है। ओम शांति। कल मिलेंगे छठे नवरात्रे माँ कात्यायनी की चर्चा के साथ। धन्यवाद।